वेलकम डियर स्टूडेंट्स, मैं S.N.Verma अपनी तरफ से और अपनी सरप्राइज Online लर्निंग टीम की तरफ से आपका स्वागत करता हूं। आज की जो biology की क्लास है उसमें जो लेसन हम पूरा कर चुके हैं लिविंग वर्ल्ड जीव जगत, उसका रिवीजन किया जाएगा। उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन आंसर्स हैं लेसन चैप्टर से रिलेटेड उन पर बात की जाएगी। और पहले यूनिट का पहला लेसन चूँकि पूरा हो गया है तो इसलिए इसका रिवीजन करना भी बहुत ज़रूरी है। चलिए देखते हैं अभी तक हम क्या-क्या पढ़ चुके हैं। पहली चीज़ जो हम पढ़ चुके हैं वह यह है, या जो यूनिट शुरू की गई थी उसमें हमने पढ़ा था कि जीव विज्ञान जो है वो जीवों की रचना तथा इसमें होने वाली जैविक क्रियाओं का विज्ञान होता है। और उसके बाद जो यह भी देखा था कि सजीव किसे कहते हैं और जैव विविधता क्या होती है। चूँकि इस यूनिट का नाम जीव जगत में जैव जीव जगत में विविधता है तो उसके बारे में भी बात हुई थी कि जैव विविधता क्या होती है और जैव विविधता का अध्ययन किन किन बिंदुओं के तहत किया जाता है। जीव जगत, जीव जगत का वर्गीकरण, वनस्पति जगत और प्राण जगत, इन बिंदुओं के तहत हमें अध्ययन करना है, इस पर बात हुई थी। और फिर उसके बाद जीव क्या है इस पर बात की गई थी। तो जो प्रश्न था कि जीव क्या होता है उसका जो आंसर है हम समझ रहे हैं कि अगर आपने कोई रिवीजन उसका पूरा जो हमारे लेसन्स हैं अभी तक क्लासेस जो चली हैं उनको आपने देखा होगा तो ज़रूर क्लियर हो गया होगा कि जीव क्या है। चलिए फिर से हम एक बार बात कर लेते हैं इसको कि जीव क्या होता है। जीव सजीवों को परिभाषित करने के लिए हम क्या करते हैं कि जो उनके बाह्य लक्षण हैं उनके उनका अवलोकन करते हैं और उसी आधार पे हम यह अंतर कर पाते हैं कि कोई भी पदार्थ सजीव है अथवा निर्जीव है। जो निर्जीव की परिभाषा होती है वह उसके लक्षणों के आधार पर दी जाती है। और यह लक्षण क्या होते हैं? वृद्धि होता है, वृद्धि, जनन, उपापचय, संवेदनशीलता, यह कुछ ऐसे लक्षण होते हैं जिनके आधार पर हम जीवों को निर्जीवों से अलग कर पाते हैं। और अगर इन लक्षणों की बात की जाए, इन लक्षणों पर भी क्लासेस में बात हुई थी लेसन्स में। वृद्धि द्वियुग्मी जो है द्विआयामी लक्षण होता है सजीवों का। दो दो आयाम क्या होते हैं इसकी वृद्धि के? एक तो होती है जीवों की संख्यात्मक वृद्धि और दूसरी होती है उनकी भार में वृद्धि। तो यह दो तरह की वृद्धि को हम वृद्धि कहते हैं। अगर संख्या में वृद्धि हो रही तब भी वृद्धि कहलाता है, और अगर उनके भार में वृद्धि हो रही है तो उसे भी हम वृद्धि का ही नाम देते हैं। तो जीव का जो मुख्य लक्षण होता है, निर्जीव जो है वह इस तरह की वृद्धि नहीं करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे निर्जीव पदार्थ भी होते हैं जिनमें वृद्धि हमें देखने को मिलती है, लेकिन वह बाह्य वृद्धि होती है, उसमें कोई आंतरिक कारक उत्तरदायी नहीं होता है। आंतरिक रूप से वृद्धि करने वाले पदार्थों की जो वृद्धि होती है वह सजीवों की होती है।
तो वृद्धि चूँकि निर्जीव पदार्थ भी करते हैं और सजीव पदार्थ भी करते हैं, लेकिन दोनों में अंतर होता है। वृद्धि का कहीं न कहीं जो कुछ छोटे स्तर के जीव हैं वहाँ पे जनन को भी वृद्धि की परिभाषा, वृद्धि का जो है वो परिचायक माना जाता है कि एक जीव से दो जीव, दो जीव से तीन जीव, ये बढ़ना जो है यह भी वृद्धि का ही एक रूप होता है। तो जीव का पहला लक्षण होता है वृद्धि। वह वृद्धि कर रहा है, आंतरिक रूप से वृद्धि कर रहा है तो वह सजीव पदार्थ है। दूसरा लक्षण जनन। जनन की क्रिया में हम यह देखते हैं कि जो जनन की क्रिया है वह दो प्रकार की होती है, एक लैंगिक जनन होता है, एक अलैंगिक जनन होता है। ज़्यादातर हम बात लैंगिक जनन की ही करते हैं, लेकिन अलैंगिक जनन भी अनेक विधियों द्वारा हमें जीवों में देखने को मिलता है। लैंगिक जनन में आप आगे के जो फिजियोलॉजी के लेसन्स हैं उसमें जो है वो विस्तार पूर्वक पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पे कुछ अलैंगिक जनन की विधियाँ हैं जिनके बारे में बात की गई है इस पाठ में, और वह विधियाँ हैं जैसे कि बीजाणु जनन जो कि कवक में होता है, और उसके बाद बीजाणु जनन के बाद और एक मुकुलन होता है अलैंगिक जनन के प्रकार में यीस्ट और हाइड्रा में हमें देखने को मिलता है। और उसके बाद पुनर्जनन, पुनर्जनन भी एक अलैंगिक जनन का ही प्रकार है जो कि प्लेनेरिया नामक एक चपटे कृमि में देखने को मिलता है। उसके शरीर से ही वह पूरे जीव का निर्माण हो जाता है। विखंडन कवक और शैवाल तथा मासस में उनका शरीर कई हिस्सों में टूट जाता है और जिससे एक नए पादप का एक जीव की उत्पत्ति हो जाती है, तो वह विखंडन का के प्रकार का लैंगिक जनन कहा जाता है। तो मुकुलन, पुनर्जनन, विखंडन और इसके अलावा आपका बीजाणु जनन और भी कई तरह के अलैंगिक जनन होते हैं जिनसे जीवों में जनन की प्रक्रिया होती है। एक कोशिकीय जीवों में जो जनन की प्रक्रिया है वह वृद्धि की पर्यायवाची मानी जाती है, वृद्धि की पर्यायवाची भी होती है। जनन को जीवों का विशिष्ट लक्षण नहीं होता है, समग्र लक्षण नहीं होता है। क्यों? क्योंकि कुछ जीव ऐसे भी होते हैं जिनमें जनन की क्रिया नहीं होती है, लेकिन फिर भी उन्हें हम सजीव मानते हैं, जैसे खच्चर, श्रमिक मधुमक्खी। कुछ बंध्य जीव जीवों की संतान उत्पत्ति नहीं कर सकते हैं, तो ऐसे भी जीव जो कि जनन की क्रिया नहीं कर सकते हैं फिर भी उनमें सजीव के गुण, अन्य गुण पाए जाते हैं। तो इसलिए इसे एक समग्र, हम सजीव का एक समग्र लक्षण नहीं मान सकते हैं, लेकिन सजीवों में ज़्यादातर जो सजीव हैं वह जनन की क्रिया को करते हैं। उसके बाद उपापचय। उपापचय एक ऐसा लक्षण है जो कि सजीवों में निरंतर जो जैविक अणु होते हैं उनका निर्माण और विखंडन होता रहता है, उस क्रिया को हम उपापचय कहते हैं। उपापचय की क्रिया में नए पदार्थ के अणु, नए प्रकार के अणुओं का निर्माण होता है पुराने कुछ अणुओं के विखंडन से। तो यह उपापचय क्रिया जो है वह लगातार सजीवों के भीतर चलती रहती है और सजीव के बाहर अगर कोई इसी तरह की उपापचय क्रिया करवाई जाती है तो उसे हम जो है जैविक उपापचय क्रिया नहीं मानते हैं। तो जैविक उपापचय क्रिया सिर्फ सजीवों के भीतर ही होती है, इसलिए उपापचय को हम एक समग्र लक्षण सजीवों का मानते हैं। कहने का मतलब कि यह सिर्फ सजीवों का विशिष्ट लक्षण होता है, निर्जीवों में उपापचय की क्रिया नहीं दिखाई देती है। उसके बाद जीव का एक अगला और महत्वपूर्ण लक्षण होता है संवेदनशीलता। संवेदनशीलता में हम यह देखते हैं कि बाहरी वातावरण के प्रति हर जो है जीव संवेदनशील होता है, कोई भी परिवर्तन होता है उसके बाह्य वातावरण में तो वह उसके प्रति प्रक्रिया करता है और यह बाह्य वातावरण में वातावरण में होने वाला परिवर्तन, किसी भी सजीव के बाह्य वातावरण में जो परिवर्तन होता है जिसके कारण वह क्रिया करता है, प्रतिक्रिया करता है, वह परिवर्तन जो है वातावरण में उत्पन्न जो हो रहा है उसे हम उद्दीपन कहते हैं। और उद्दीपन जो है वह भौतिक हो सकता है, रासायनिक उद्दीपन हो सकता है या जैविक उद्दीपन हो सकता है। भौतिक उद्दीपनों में प्रकाश, पानी, प्रदूषक ये सब हो सकते हैं। रासायनिक उद्दीपन में पर्यावरणीय जो गैसेज हैं या अन्य तत्व हैं उनमें उनकी मात्रा में, रासायनिक मात्रा में परिवर्तन, रासायनिक पदार्थों की मात्रा में परिवर्तन के प्रति जो उद्दीपन होता है उसे रासायनिक उद्दीपन कहते हैं। और जैविक कारकों के कारण जो उद्दीपन होता है उसे हम जैविक उद्दीपन। तो किसी भी तरह के उद्दीपन के कारण जो प्रतिक्रिया कहलाती है वह गुण जो है प्रतिक्रिया करता है कोई भी सजीव, वह गुण जो है संवेदनशीलता कहलाती है। तो यह जो लक्षण है वह एक सजीव के भीतर ही पाए जाते हैं। तो इसलिए हम यह मानते हैं कि जीव क्या है, अगर यह पूछा जाता है तो हम यह कह सकते हैं कि वह जीव, वह पदार्थ जिनमें यह लक्षण पाए जाते हैं उन्हें हम जीव पदार्थ कहते हैं या जीव कहते हैं। उसके बाद बात की गई जीव जगत की विविधता के बारे में कि जीव जगत की विविधता क्या होती है। तो विविधता में हमने देखा था कि सबसे पहले इसका क्षेत्र और विस्तार, जैव विविधता का क्षेत्र और विस्तार कि कहाँ कहाँ इसका क्षेत्र है, कहाँ कहाँ इसका विस्तार होता है। जीवों की बहुत सी ऐसी किस्में पाई जाती हैं जो कि हमें दिखाई देती हैं, जैसे पशु पक्षी, पौधे, कीट और कुछ ऐसे भी जीव होते हैं जो कि हमें आँखों से दिखाई नहीं देते हैं, जैसे कि सूक्ष्म जीव। तो यह जो हर तरह के जीव हैं इनकी संख्या में इनके जो है हमें परिवर्तन दिखाई देता है अलग-अलग। अगर किसी तालाब के पास जाते हैं तो वहाँ पे हमें इनकी संख्या में परिवर्तन अधिक संख्या में दिखाई देते हैं। सघन वनों में अधिक संख्या में अनेक प्रकार के जीव हमें दिखाई देते हैं। तो जीवों की जो यह संख्या है, विस्तृत जाति संख्या जो कि लगभग एक दशमलव सात से एक दशमलव आठ मिलियन के आसपास होती है, जीवों की यह विस्तृत जाति संख्या को जो है हम जैविक विविधता के नाम से जानते हैं। तो काफ़ी विस्तृत क्षेत्र और विस्तार होता है जैव विविधता का, जहाँ भी हम जिधर भी हमारी नज़र जाती है वहाँ पे हमें अनेक तरह के जीव दिखाई देते हैं। जीवों की इस विविधता के कारण हमें उनको पहचानने के लिए उनका नामकरण करना पड़ता है। नामकरण या उनको नाम रखना पड़ता है, तभी हम एक एक जीव को पहचान पाते हैं। नामकरण की इस प्रक्रिया को नाम पद्धति या पहचानना कहते हैं। जीवों के नामकरण की प्रक्रिया को नाम पद्धति या पहचानना कहा जाता है। या नाम किस आधार पर रखे जाते हैं? जो पौधों के वैज्ञानिक नाम हैं वो ICBN international code of botanical nomenclature के संस्था के देखरेख में उसके द्वारा बनाए गए नियमों के आधार पर रखे जाते हैं। प्राणियों के नाम ICZN international code of zoological nomenclature की जो संस्था है उसके द्वारा बनाए गए नियमों के आधार पर रखे जाते हैं। तो प्राणियों के लिए ICZN और पौधों के लिए ICBN दो उत्तरदायी संस्थाएँ हैं जो कि उनके नामकरण का कार्य करती हैं। सभी जीव जो पाए जाते हैं इस चारों ओर के परिवेश में, सभी जीवों का जो वैज्ञानिक नाम होता है, उनका जो नाम रखा जाता है इन संस्थाओं द्वारा जैव वैज्ञानिक नाम, वह पूरे विश्व में एक ही होता है और उस आधार पर ही हम उन्हें पूरे विश्व में पहचानते हैं। उसके बाद अगला टॉपिक है द्विनाम पद्धति। द्विनाम पद्धति क्या है? किसी भी जीव का जो जैव वैज्ञानिक नाम होता है वह दो पदों से मिलकर बना हुआ होता है, वंश और जाति। वंश और जाति को मिलाकर बने हुए नाम को हम द्विनाम पद्धति कहते हैं। मतलब नाम रखने की यह जो पद्धति है जो दो पदों से मिलकर बनता है, इसलिए इसे हम द्विनाम पद्धति कहते हैं। और चूँकि इस प्रणाली में दो घटक हैं इसीलिए इसे हम द्विनाम पद्धति कहते हैं। इस प्रणाली को जो देने वाले वैज्ञानिक थे, जैव वैज्ञानिक थे, वह थे कैरोलस लीनियस। उन्होंने ही सुझाया था और इसमें इन्होंने दो तरह के पदों को जोड़ करके नाम बनाने की परंपरा की शुरुआत की थी। इस नामकरण के कुछ नियम होते हैं। वह नियम हर समय जो है जब जीव का नाम रखा जाता है तो उनका पालन किया जाता है, उसी आधार पर जीवों का नामकरण किया जाता है। वह सार्वजनिक नियम नामकरण के क्या-क्या होते हैं, इस पर भी बात हुई थी लेक्चर में। एक बार फिर रिवीजन कर लिया जाए कि जैविक नाम जो है वह हमेशा लैटिन भाषा में लिखे जाते हैं और यह कहीं भी उत्पन्न हुआ हो उसे हम लैटिन भाषा की भी उत्पत्ति मानते हैं। और इसमें जो पहला पद होता है वह वंश का होता है, दूसरा पद जाति का होता है। जैविक नाम को जब छपाई में लिखा जाता है तो इन्हें लैटिन उत्पत्ति का दिखाने के लिए, लैटिन इनकी उत्पत्ति लैटिन दिखाने के लिए इन्हें तिरछे तिरछा लिखा जाता है। लेकिन अगर जब हाथ से लिखते हैं तो उस समय हम तिरछा नहीं लिख सकते हैं, इसलिए उस नाम के नीचे एक रेखा खींच देते हैं, लाइन खींच देते हैं और जो कि उनकी लैटिन उत्पत्ति को प्रदर्शित करता है।
हमेशा वंश नाम को कैपिटल लेटर में लिखा जाता है अंग्रेजी के बड़े अक्षरों में, और जाति नाम को अंग्रेजी के छोटे अक्षरों में लिखा जाता है। तो कुछ यह प्रमुख नियम है जो कि ध्यान में रखा जाता है वर्गीकरण करते समय, या जीवों का जो नामकरण किया जाता है उस समय इनका ध्यान रखा जाता है कि किसी जीव का नाम रखते समय इन नियमों का ध्यान रखा जाता है। अगला टॉपिक है वर्गीकरण और टैक्सा। वर्गीकरण और टैक्सा का मतलब यह है कि जब हम जीवों का वर्गीकरण करते हैं तो एक एक जीव का जो है, चूँकि अध्ययन कर पाना संभव नहीं है, तो इनके जो बाह्य दृश्य गुण हैं जीवों के, उस आधार पर उन्हें हम समूहों में रखते हैं। इतनी बड़ी संख्या है, एक दशमलव सात से एक दशमलव आठ मिलियन के आसपास जीवों की संख्या है। हर जीव का अध्ययन करना संभव नहीं है, तो अध्ययन की सुविधा के लिए इनके जो बाह्य शारीरिक लक्षण होते हैं उस आधार पर हम इनके समूह बना लेते हैं और उन समूहों, इस सामूहीकरण की प्रक्रिया को जो है हम वर्गीकरण कहते हैं। विभिन्न जीवों के समान लक्षणों के आधार पर उन्हें हम एक वर्ग में रखते हैं और फिर और कुछ लक्षणों अलग-अलग वर्गों के मिलते-जुलते लक्षणों को हम फिर अगले वर्ग में रखते हैं। तो जो ये वर्ग बन रहे हैं, इन वर्गों को ही सामूहीकरण की प्रक्रिया में समान लक्षणों वाले जीवों के जो वर्ग बन रहे हैं, इस वर्ग, इन वर्गों को ही विज्ञान की भाषा में टैक्सा कहा जाता है। तो वर्गीकरण की क्या परिभाषा है, टैक्सा किसे कहते हैं, यह बात क्लियर हो गई। और जो प्रत्येक टैक्सा होता है उसमें एक तरह के जीवों का, हाँ, समान लक्षणों को प्रदर्शित करने वाले जीवों को रखा जाता है। टैक्सा जो है उसके कई स्तर होते हैं, कुछ आगे बात करेंगे उस पर। गुणों के आधार पर ही जीवों को विभिन्न वर्गों में रखा जाता है, यह एक मूल बात है कि उनके गुण के आधार पर ही विभिन्न वर्गों में, उनके समूहों में या टैक्सा में रखा जाता है। जो कुछ बाह्य लक्षण होते हैं जिनके आधार पर हम जीवों के समूह बनाते हैं या वर्गीकरण करते हैं, वह लक्षण होते हैं उनका प्रकार, रचना, कोशिका की रचना, विकासीय प्रक्रम तथा जीव की पारिस्थितिक सूचनाएं या कुछ ऐसे प्रमुख लक्षण होते हैं, बाह्य लक्षण होते हैं जिनके आधार पर, जिन गुणों के आधार पर हम आधुनिक वर्गीकरण को करते हैं। इसके बाद जो वर्गीकरण पद्धति होती है उसमें हम वर्गीकरण पद्धति में क्या-क्या करते हैं। वर्गीकरण पद्धति का मतलब यह है कि वर्गीकरण करने की विधा क्या होती है, किस तरह वर्गीकरण किया जाता है। तो वर्गीकरण करते समय सबसे पहले हम क्या करते हैं कि विशेषीकरण देखते हैं, किसी भी जीव का विशेष लक्षण क्या है, उस आधार पर हम उसको पहचानते हैं। पहचानने के बाद उसका नाम रखते हैं, जिसे हम नाम पद्धति कहते हैं। नाम पद्धति नाम रखने के बाद उसे हम उन लक्षणों के आधार पर समूहों में रखते हैं। यह सारे जो प्रक्रम हैं, विशेषीकरण, पहचान, नाम पद्धति, यह सारे प्रक्रम जो हैं वह वर्गीकरण या वर्गीकरण विज्ञान के प्रमुख आधार माने जाते हैं। यह एक महत्वपूर्ण बिंदु है। और जो पहले वर्गीकी होती थी, वर्गीकरण किया जाता था, उसमें इन लक्षणों को आधार नहीं माना जाता था, बल्कि उनकी उपयोगिता के आधार पर हम जीवों का वर्गीकरण कर देते थे। वर्गीकरण करते समय एक शब्द आता है सिस्टमैटिक्स। सिस्टमैटिक्स शब्द का अर्थ होता है वर्गीकरण। तो यह सिस्टमैटिक शब्द लैटिन भाषा के सिस्टमा से लिया गया है और जिसका अर्थ होता है जीवों की नियमित व्यवस्था। वर्गीकरण को अंग्रेजी में सिस्टमैटिक्स कहते हैं। तो सिस्टमेटिक्स का क्या अर्थ होता है यह जानना जरूरी है। सिस्टमेटिक एक लैटिन भाषा का शब्द है और जिसका अर्थ होता है जीवों की नियमित व्यवस्था। और यह जो सिस्टमेटिक्स शब्द है यह सबसे पहले हमें लीनियस का जो पब्लिकेशन था सिस्टमा नेचर उसमें मिलता है, उसी में सर्वप्रथम यह हमें दिखाई देता है। उसके बाद वर्गिकी संवर्ग क्या होते हैं इस पर बात की गई थी अगले लेक्चर में। वर्गिकी संवर्ग, वर्गिकी संवर्ग को समझने के लिए हमें यह जानना जरूरी है कि वर्गीकरण कोई एक सोपान ना होकर के कई सोपानों का जो है वह क्रम होता है और प्रत्येक एक पद या एक वर्ग, एक प्रत्येक पद जो है वह एक वर्ग को प्रदर्शित करता है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो वर्ग होते हैं वह कई छोटे-छोटे वर्ग मिला के बड़ा वर्ग बनता है, उन बड़े वर्गों को मिला के और विस्तृत वर्ग बनता है। तो इस तरह एक सीढ़ी की तरह जो है वह लक्षणों के मिलते समानता के आधार पे हम उन्हें वर्गों में बांटते हुए जाते हैं। तो यह एक पद ना होकर के बल्कि एक सोपान हो, क्रम होता है विभिन्न सोपानों का, समूहों का, वर्गों का। वर्गों को सामूहिक रूप से संवर्ग या वर्ग को ही संवर्ग कहते हैं, ऐसा हम कह सकते हैं। वैज्ञानिक भाषा में वर्ग संवर्ग एक ही बात है, जिनसे मिलकर वर्गीकरण व्यवस्था बनती है। वर्गों को या इन संवर्गों के सहायता से वर्गिकी व्यवस्था बनाई जाती है, इसलिए इन संवर्गों को वर्गिकी संवर्ग कहा जाता है। इन संवर्गों के सहयोग से ही वर्गिकी वर्गीकरण की व्यवस्था बनाई जाती है, इसलिए इन्हें हम वर्गीकरण संवर्ग कहते हैं। और एक वर्ग को, एक अगर इकाई वर्ग की बात की जाए या संवर्ग की बात की जाए तो उसे हम वर्गक के नाम से जानते हैं, वर्गक या टैक्सॉन के नाम से जानते हैं। वर्ग की वर्ग या संवर्ग जो है वह केवल एक आकार की समूह के रूप में होते हैं, लक्षणों के मिलते जुलते समूह के रूप में होते हैं।
प्रमुख वर्गीय संवर्ग जो होते हैं वह होते हैं जगत, संघ या पौधों के लिए हम भाग कहते हैं संघ को, वर्ग, गण, कुल, वंश, जाति। पौधों एवं प्राणियों दोनों में जो सबसे छोटा समूह होता है वर्गीकरण का वह होता है जाति। जाति जीवों का वह वर्ग है जिसमें शामिल सभी जीवों के मौलिक लक्षण एक समान होते हैं, उसे हम, उस वर्ग को हम जाति कहते हैं। जिस वर्ग में शामिल जीवों के लक्षण जो है सभी मौलिक लक्षण समान होते हैं, ऐसे वर्ग को हम जाति कहते हैं। और यह पौधों तथा प्राणियों दोनों में मौलिक इकाई होती है। और इसके बाद दूसरा जो वर्ग होता है वह वंश होता है। वंश वंश कई जातियों का जो है वह समूह होता है। एक वंश में एक से अधिक जातियां शामिल हो सकती हैं। जैसे बात की गई थी कि सोलोनम, सोलेनम ट्यूबेरोसम जो कि आलू की जाति है और सोलेनम नाइग्रम जो कि एक मकोई की प्रजाति है, वह दोनों एक ही वंश सोलेनम में रखे गए हैं। पेंथरा वंश में भी कई जातियां रखी गई हैं, लियो, टाइग्रिस और पार्डस, ये सारी जातियां जो है वो एक वंश पेंथरा में रखी गई हैं। तो कहने का मतलब है कि एक वंश में एक से अधिक जातियां शामिल होती हैं। कहने का मतलब कि वंश जो है वह जातियों का समूह होता है, जातियों का वर्ग होता है। मानव का जो वंश है वह होमो जाति का है, होमो है, और जो इसकी जाति है वह सेपियंस है, इसलिए इसका वैज्ञानिक नाम होमो सेपियंस रखा जाता है। तो एक वंश में कई जातियां शामिल होती हैं। वंश की बात करें तो वंश जो है किसमें कई जातियां चूँकि शामिल हैं तो यह इसमें जो लक्षण होते हैं वह उसमें शामिल जीवों के जो लक्षण होते हैं एक वंश में वह काफ़ी मिलते जुलते हैं। लेकिन जाति की अपेक्षा अगर हम तुलना करें तो जितना जाति में मौलिक लक्षण मिलते जुलते हैं, वंश में शामिल जीवों के सभी लक्षण मिलते जुलते नहीं होते हैं। लेकिन जो भिन्न भिन्न जातियां एक वंश में शामिल की जाती हैं उनके लक्षण जरूर जरूर मिलते जुलते पाए जाते हैं। वंश के बाद कुल होता है। कुल की बात करें तो कुल में जो है समान गुणों को प्रदर्शित करने वाले वंशों को एक कुल में रखा जाता है। जैसे आलू, पिटूनिया, धतूरा तीनों को मिला करके अलग अलग वंश के हैं लेकिन तीनों को मिला मिला करके एक ही कुल सोलेनेसी में रखा जाता है। इसी तरह बाघ तथा बिल्ली अलग अलग वंशों के हैं लेकिन इन्हें मिला करके एक ही कुल फेलिडी में रखा जाता है। तो कहने का मतलब कि कुल में समान लक्षणों को प्रदर्शित, समान गुणों को प्रदर्शित करने वाले वंशों को एक कुल में रखा जाता है। कुल के वर्गीकरण का आधार अगर हम पौधों की बात करें, पौधों में जो कुल के वर्गीकरण का जो आधार होता है वह कायिक तथा जनन गुण जो उसमें पाए जाते हैं वह माना जाता है।
कुल के बाद गण की बात करें, गण क्या होता है, गण के बारे में जानना है, जाना गया था। गण समान कुलों का समूह होता है। इस समूह में शामिल जीवों के सभी गुण जाति, वंश तथा कुल की तुलना में कम मिलते हैं तथा दूसरे गण में स्थित जीवों से अधिक मिलते हैं। जैसे एक गण में जितने कुल शामिल हैं उन सभी कुलों में जो जीव पाए जाते हैं उनके लक्षण काफ़ी मिलते जुलते हैं। अगर हम दूसरे गण में शामिल जो कुल शामिल हैं उनकी बात करें तो अलग-अलग गणों में जो जीव रखे गए हैं उनके लक्षण जो एक गण में रखे गए जीव हैं उनकी अपेक्षा कम मिलते जुलते हैं। इसको इस तरह भी समझ सकते हैं कि अगर दो अलग-अलग गणों के जीव हैं तो उनके लक्षणों में कम समानता होगी, दो जीव एक ही गण के हैं तो उनके लक्षणों में बहुत अधिक समानता होगी अलग-अलग गुणों की तुलना की अपेक्षा में। गणों के बाद हम बात करते हैं वर्ग की। वर्ग क्या होता है? वर्ग जो है संबंधित गणों को एक वर्ग में रखा जाता है। जैसे बंदर, मनुष्य सभी अलग-अलग जो है वह गण से संबंधित है, लेकिन सभी जो है वो अलग, कहने का मतलब कि एक तरह के जो गण हैं उन्हें हम वर्गों में रखते हैं। बंदर मनुष्य के गण प्राइमेट तथा बाघ और बिल्ली के गण कार्निवोरा, मतलब कई गण मिला करके एक वर्ग का निर्माण किया जाता है। तो बंदर, मनुष्य, बाघ, बिल्ली इन सभी तरह के जीव जो कि अलग-अलग गणों के हैं उन्हें हम एक ही वर्ग मैमेलिया या स्तनधारी में रखते हैं। तो अलग-अलग गणों के जीव को, जीवों को जिनमें कुछ लक्षण मिलते जुलते हैं उन्हें हम एक वर्ग में रखते हैं। वर्ग के बाद अगली जो वर्गी वर्गीकरण की जो इकाई है, वर्गीकृत संवर्ग है, वह संघ है। तो संघ में हम समान तरह के वर्गों के जो मिलते जुलते लक्षण हैं, कुछ मूलभूत लक्षण मिलते हैं, कुछ ऐसे वर्ग होते हैं जिनके मूलभूत लक्षण मिलते हैं। समान मिलते जुलते वर्गों को मिला करके हम संघ का निर्माण करते हैं। संघ एक ऐसी इकाई है जिसमें समान लक्षणों वाले वर्गों को शामिल किया जाता है। जैसे एक संघ की बात करें हम तो एक प्रमुख लक्षण है कि पृष्ठ नाल का पाया जाना या रीढ़ रज्जु का पाया जाना, यह एक प्रमुख लक्षण है। जिन जीवों में यह लक्षण पाया जाता है उन सभी जीवों को हम संघ कार्डेटा में रखते हैं। तो संघ मिलते जुलते वर्गों का समूह होता है। जगत की बात करें, एक दो जगत बनाए गए हैं, एक प्राणी जगत है, एक पादप जगत है। तो प्राणी जगत में प्राणियों, प्राणिसम जो लक्षण होते हैं उनको धारण करने वाले जीवों को रखा जाता है और पादप जगत में पादप संलक्षणों को धारण करने वाले जीवों को रखा जाता है। तो पादप जगत को हम प्लांटी कहते हैं और जो प्राणी जगत होता है उसे हम एनिमेलिया कहते हैं। तो पूरे जीव जगत को दो जगतों में बांटा गया है, एक प्राणी जगत होता है, दूसरा वनस्पति जगत या पादप जगत। तो यह वर्गिकी संवर्ग हैं जिनमें हम जीवों का वर्गीकरण करते समय इन्हीं समूहों में समूहीकृत करते हैं, इन्हीं समूहों को बनाते हुए हम वर्गीकरण करते हैं। वर्गीकी, वर्गिकी में जो है कुछ सहायक साधन होते हैं जो कि इस वर्गीकरण में सहायता करते हैं। वह सहायक साधन कौन-कौन से होते हैं? वह होते हैं हार्बेरियम। हार्बेरियम बनाई जाती है, किस तरह बनाई जाती है इस पर हम क्लास में बात कर चुके हैं, उस पाठ को देख लें। और उसके बाद वनस्पति उद्यान, संग्रहालय, चिड़ियाघर तथा कुंजी या चाबी, यह वर्गीकरण में सहायक साधन होते हैं जिनकी सहायता से वर्गीकरण किया जाता है। तो यह पूरे चैप्टर का जो एक रिवीजन था वह था, और इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर्स हैं अभ्यास में दिए, चैप्टर में दिए गए हैं, उन पर बात किया जाए। उनमें जो पहला क्वेश्चन है वह यह है कि जीवों को वर्गीकृत क्यों करते हैं, तो आप आसानी से समझा सकते हैं कि जीवों को उनके अध्ययन की सुविधा के लिए हम वर्गीकृत करते हैं और तमाम चीज़ें उसके साथ जोड़ा जोड़ा जा सकता है। वर्गीकरण प्रणाली को बार-बार क्यों बदला गया? क्योंकि प्राचीन काल में जो वर्गीकरण की प्रणाली थी वह उपयोगिता अनुपयोगिता पर आधारित थी। फिर उनके बाह्य कुछ आकार के लक्षणों के आधार पर द्विजगत वर्गीकरण किया गया, फिर तीन जगत वर्गीकरण किया गया, फिर पांच जगत वर्गीकरण। यह वर्गीकरण बार-बार क्यों बदला गया, इसे हम आसानी से समझा सकते हैं। यह भी क्वेश्चन आपका हो सकता है। जिन लोगों से आप प्रायः मिलते हैं आप उनको किस आधार पर वर्गीकृत करना पसंद करोगे, करेंगे? तो इसमें जो है हम यह देख सकते हैं कि जैसे किस क्षेत्र का, किस भाषा को बोलने वाला, किस आधार पे किस आर्थिक स्तर के व्यक्ति हैं। हम अगर मानव समाज की बात करें, अगर हम उस पर मानव समाज वर्गीकरण करते हैं तो किस तरह हम वर्गीकरण कर सकते हैं। ड्रेस के आधार पे अलग-अलग तरह के जो ड्रेस पहनने वाले लोग हैं उनको हम एक तरह के जो ड्रेस पहनने वाले लोग हैं उन्हें एक समूह में रखेंगे। तो यह भी एक वर्गीकरण का तरीका हो सकता है, या इस तरह उनका हम वर्गीकरण कर सकते हैं। व्यष्टि तथा समष्टि की पहचान से हमें क्या शिक्षा मिलती है कि व्यष्टि या समष्टि जो जीव हमारे चारों ओर पाए जाते हैं उनकी पहचान, व्यष्टि और समष्टि का पहचान मतलब किसी विशेष जीव की पहचान व्यष्टि, पूरे सभी जीवों की सामूहिक पहचान समष्टि। तो विशेष जीव की पहचान को व्यष्टि तथा सभी सामूहिक रूप से जीवों की पहचान समष्टि कहलाता है। तो व्यष्टि और समष्टि की पहचान करने से हमें क्या शिक्षा मिलती है, यह हम समझा सकते हैं कि उनको पहचानने से ही हम उनके बारे में अध्ययन करने में आसानी होती है, उनको समझने में आसानी होती है।
और उनको समूह में रखने से में आसानी होती है। वह पूरे पृथ्वी पर कहीं भी वह जीव होता है तो उस पहचान के साथ होता है जिससे हम उसे कहीं भी देखते हैं और पहचान लेते हैं। तो लेसन को देखने के बाद, लेक्चर्स को देखने के बाद आप इसको आसानी से हल हल कर सकते हैं। आम का वैज्ञानिक नाम निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सा सही है? मंजीफेरा इंडिका, मंजीफेरा इंडिका आपके लिए क्वेश्चन मैं छोड़ रहा हूँ। यह दोनों लिखे गए हैं, सेम शब्द सही हैं दोनों में ही, लेकिन सही कौन सा है यह आप जब सार्वजनिक नियम आपके ध्यान में रहेगा तो आसानी से समझा देंगे, ऐसे प्रश्नों को हल कर सकेंगे कि मैंजीफेरा इंडिका, मैंजीफेरा इंडिका दोनों लिखा हुआ है, लेकिन सही क्या है यह हम तभी बता सकते हैं जब हमें वह चारों सार्वजनिक नियम पता हो कि किसी भी जीव का जो वैज्ञानिक नाम लिखने की जो परंपरा है वह क्या है। तो इसको आपके लिए छोड़ रहे हैं कि आप हल करके कल हमें बताएंगे। और टैक्सान की परिभाषा दीजिए, विभिन्न पदानुक्रम स्तर पर टैक्सा के कुछ उदाहरण दीजिए। टैक्सान हमने बताया था कि जो जीवों को मिलते जुलते लक्षणों के आधार पर हम वर्गों में रखते हैं, इन वर्गों को हम टैक्सा कहते हैं। अगर एक इकाई वर्ग की बात की जाए तो उसे हम टैक्सॉन कहते हैं, टैक्सॉन कहते हैं, एक इकाई वर्ग। और जो विभिन्न पदानुक्रम पर जो वर्ग होते हैं वह वर्ग यही होते हैं, जाति, वंश, कुल, संघ, ऑर्डर। तो यह विभिन्न पदानुक्रम पर जो टैक्सा के उदाहरण हैं। वर्गिकी संवर्ग का जो सही क्रम है वह क्या है, चारों विकल्प में से देखना है हमें कि वर्गिकी संवर्ग का सही क्रम क्या है, तो इसे देखा जा सकता है और बताया जा सकता है। यह क्वेश्चन भी आप ही के लिए है, मंजीफेरा इंडिका, और साथ में इसमें कौन सा विकल्प सही है, तीनों में से कौन सा क्रम सही है, क्योंकि यह लेसन में बताया जा चुका है तो आसानी से आप इन्हें हल कर सकते हैं। हमें वर्गिकी संवर्ग का सही क्रम पहचानना है। जाति शब्द के सभी मानवीय वर्तमान कालिक अर्थों को एकत्र कीजिए। क्या आप अपने शिक्षक से उच्च कोटि के पौधों तथा प्राणियों और बैक्टीरिया के स्पीसीज का अर्थ जानने के लिए चर्चा कर सकते हैं? सीधी बात यह है कि आपको जाति की परिभाषा बतानी है, जाति किसे कहते हैं, जाति के क्या प्रमुख लक्षण होते हैं, वह उस, इसके उत्तर में लिखना है। उसके बाद हम बात करेंगे अगले प्रश्न की, प्रश्न नौ, निम्नलिखित शब्दों को समझिए तथा परिभाषित कीजिए। संघ क्या होता है, वर्ग क्या होता है, कुल क्या होता है, गण क्या होता है, वंश क्या होता है। तो आसानी से सभी पे अभी वर्गीय संवर्ग के लेक्चर में इस पर बात हुई थी, तो आसानी से आप इसको बता सकते हैं।
और उसके बाद जीव के वर्गीकरण में, वर्गीकरण तथा पहचान में कुंजी किस प्रकार सहायक होती है? तो कुंजी एक ऐसा साधन होता है जिसमें जीवों के लक्षण दिए होते हैं। उन लक्षणों के आधार पर हम वह लक्षण जो है कुंजी का काम करते हैं। वह ऐसी पुस्तक, किताब है, ऐसा संग्रह है जिसमें जीवों के लक्षण दिए रहते हैं उस कुंजी में, और उस कुंजी में दिए गए लक्षणों के आधार पर हम जीवों की पहचान करते हैं, उनका वर्गीकरण कर सकते हैं। तो किस प्रकार सहायक है इसे आप लिख सकते हैं। पौधों तथा प्राणियों के उचित उदाहरण देते हुए वर्ग की पदानुक्रम का चित्रण कीजिए। तो उसके लिए हमने एक टेबल बताई थी और जिसमें मानव, घरेलू मक्खी, आम और गेहूं के बारे में बात की गई है कि कौन-कौन से वर्ग की संवर्ग हैं और कौन-कौन से टैक्सान होते हैं उसके अंतर्गत। तो उससे देख लेंगे तो आसानी से आपको समझ में आ जाएगा, आप कर सकते हैं। जैसे एक उदाहरण है मानव। मानव का जो वर्गिकी, उस मानव से जुड़े हुए वर्गिकी संवर्ग हैं, उसमें यह है कि उसका जो जैविक नाम होता है होमोसेपियंस होता है, उसका वंश है होमो, कुल है होमिनिडी, गण है प्राइमेट, वर्ग है मैमेलिया और संघ अगर हम बात करते हैं तो वह है कार्डेटा। तो यह एक मानव का जो वर्गिक, मानव के वर्गिकी संवर्ग है। इसी तरह अलग-अलग जीवों के वर्गिकी संवर्ग दिए गए हैं, हम वो चार्ट हमने दिया है, उसको देख लेंगे तो आसानी से यह हल हो जाएगा। तो यह था आज का लेसन, और इसमें हम देख सकते हैं कि आपके लिए कुल 11 प्रश्न हैं जिन्हें इस अभ्यास में करना है। तो कल के लिए जो होमवर्क दिया जाए इसी में से दे दिया जाए, इसको आप पढ़ेंगे, इसमें से कुछ क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन कर लीजिएगा, जीवों को वर्गीकृत क्यों करते हैं होमवर्क के रूप में। दूसरी चीज़ पांचवा क्वेश्चन, छठा क्वेश्चन और उसके बाद सातवां, पाँच छः सात, पहला पाँच छः और सात, इसको गोला कर दें, इस तरह समझ में आ जाएगा। पहला, पहला, पांचवा, छठवां, सातवां और नौवां। यह कुल पाँच प्रश्न आपको करने हैं होमवर्क के रूप में। बाकी अगर कोई भी डाउट होता है, कोई भी चीज़ है जो समझ नहीं आ रही है आपको, तो उसको आप बेहिचक जो है उस डाउट को हमारी क्लास में क्लियर कर सकते हैं। उस डाउट को कभी भी आप हमसे कंसल्ट करके कमेंट के द्वारा क्लियर कर सकते हैं, हम हमेशा उपलब्ध रहेंगे। बाकी मिलते हैं अब नए इस यूनिट के नए लेसन के साथ। तब तक के लिए आप घर पर रहें, सुरक्षित रहें और पढ़ते रहें। शुभकामनाएं।